This video is sponsored by eLearnMarket.com. जितने भी स्टूडेंट IGNOU में न्यू एडमिशन लेने वाले हैं या एडमिशन ले चुके हैं, उन सभी स्टूडेंट के लिए AH Helpline चैनल और eLearnMarket.com ने कोलैबोरेशन किया है और आप सभी स्टूडेंट को Advance Excel का course with certificate free of cost में प्रोवाइड किया जा रहा है। इस कोर्स में इनरोल करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक के ऊपर क्लिक करना होगा। पेमेंट पेज पे एक Coupon Code यूज करना होगा जो है AH100। जैसे ही आप लोग AH100 Coupon Code को यूज करते हो तो आप लोग इस कोर्स में फ्री में इनरोल कर सकते हो और इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद से आपको eLearnMarket.com की तरफ से एक सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जाएगा जो कि प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों सेक्टर में ही आपको काम आ सकता है। तो आप लोग इस कोर्स में डेफिनेटली इनरोल करें। सभी चीज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? IGNOU ने दिसंबर 2021 Term End Exam के लिए फाइनली Date Sheet release कर दिया। जी हाँ, इस Date Sheet का आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे क्योंकि सभी स्टूडेंट इस चीज को लेकर कंफ्यूज थे कि आखिर दिसंबर 2021 का एग्जाम कब से स्टार्ट किया जाएगा, जो कि इस Date Sheet के रिलीज होने के बाद से क्लियर हो गया है कि IGNOU का दिसंबर 2021 Term End Exam दिसंबर में नहीं कंडक्ट करवाया जा रहा है। दिसंबर का एग्जाम को पोस्टपोन करके जनवरी में शिफ्ट कर दिया गया है और अभी दिसंबर 2021 Term End Exam 20 जनवरी से स्टार्ट किए जाएंगे और 22 फरवरी तक एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। ठीक है, तो ये Date Sheet IGNOU की तरफ से आज ही 26 अक्टूबर को रिलीज किया गया है, जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, Pdf File Telegram Channel पे अपलोड कर दिया गया है, तो आप लोग भी इस Date Sheet को डाउनलोड कर सकते हो और चेक कर सकते हो कि किस डेट पे आपका एग्जाम होने वाला है। Date Sheet में आप लोग के एग्जाम के डेट लिखे होते हैं। जो भी न्यू स्टूडेंट है उनको मैं बता दूं कि जो भी आपके, अ, सब्जेक्ट कोड हैं उसका एग्जाम कब कंडक्ट करवाया जाएगा वो Date Sheet में मेंशन होता है। तो जितने भी प्रोग्राम हैं, जितने भी सब्जेक्ट कोड है, सभी इस Date Sheet में मेंशन किए गए हैं। बस आपको अपना सब्जेक्ट कोड चेक करना है कि किस डेट पे आपका एग्जाम होने वाला है। हालांकि मैंने कल ही आप लोग को एक वीडियो के माध्यम से बता दिया था कि दिसंबर 2021 Term End Exam को पोस्टपोन किया जा रहा है और दिसंबर 2021 Term End Exam जो पहले 1 दिसंबर से 31 दिसंबर तक कंडक्ट करवाया जाता था उसको पोस्टपोन करके जनवरी में शिफ्ट कर दिया गया है। तो आरटीआई में बस इतना बोला गया था कि एग्जाम जनवरी और फरवरी में कंडक्ट करवाया जा सकता है, एग्जैक्ट डेट नहीं बताया गया था, जो कि इस टेंटेटिव Date Sheet में बता दिया गया है कि 20 जनवरी से एग्जाम स्टार्ट होगा और 22 फरवरी तक चलेगा। हालांकि ये जो Date Sheet release किया गया है, अ, आज IGNOU की तरफ से, उसको बताया गया है कि ये टेंटेटिव Date Sheet है। आप लोग अलर्ट सेक्शन पे अगर आप लोग देखोगे तो वहां पे क्लियरली बोला गया है कि tentative Date Sheet for conduct of December 2021 term end exam, the exact date sheet will be announce later on. लेकिन देखो, मैं आप लोग को ये भी बता देना चाहूंगा कि चांसेस बहुत कम है कि जो स्टार्टिंग का डेट है और जो फाइनल डेट है, I mean खत्म होने का डेट है, उसमें कोई चेंजेस किया जाए। अगर बहुत ज़्यादा वर्स्ट सर्कमस्टेंसेस हुआ या कोविड नाइन्टीन का जो थर्ड वेव है वो बहुत ज़्यादा इंटेंस हुआ, अगर हुआ तो I hope कि ऐसा कुछ ना हो, तो ही ये स्टार्टिंग और लास्ट के डेट में चेंजेस हो सकता है। अदरवाइज मोरलेस सेम ही रहेगा। बीच में कुछ कुछ सब्जेक्ट को इधर उधर किया जाता है या फिर उसको चेंज किया जाता है, अलग डेट पे शिफ्ट किया जाता है, वो सारा चीज हो सकता है और वो सभी चीज फाइनल डेट शीट में आप लोग को देखने को मिलेगा। तो अभी के लिए फिलहाल हालांकि इसको टेंटेटिव डेट शीट बोला गया है क्योंकि IGNOU कभी भी जो पहला डेट शीट रिलीज करता है उसको टेंटेटिव डेट शीट ही बोला जाता है, नहीं तो अगर इसको फाइनल डेट शीट बोल दिया जाएगा और बाद में अगर कुछ चेंजेस किया जाएगा तो काफी स्टूडेंट कंप्लेन करने लगेंगे कि पहले आपने फाइनल डेट शीट बोला था और फिर उसमें चेंजेस क्यों कर रहे हो, क्योंकि स्टूडेंट को उसी के हिसाब से प्लानिंग भी करना पड़ता है। बात समझ में आया आप लोग को? तो अभी के लिए फिलहाल ये डेट शीट दिसंबर दो इक्कीस टर्म एंड एग्जाम के लिए रिलीज कर दिया गया है, जिस तरीके से मैंने आप लोग को बताया था ना। यहाँ पे और कुछ कुछ बातें होगी कि अब बहुत से स्टूडेंट ये भी बोलेंगे कि प्रमोशन का भी बात था, फिर प्रमोशन वाले जितने भी पेपर हैं उनका यहाँ पे डेट शीट में क्यों कोड दिया गया है। तो देखो अभी प्रमोशन का नोटिफिकेशन रिलीज नहीं किया गया है और अगर प्रमोशन का नोटिस रिलीज कर भी दिया जाए तब भी इस डेट शीट में कोई चेंजेस नहीं होगा, क्योंकि जो भी पेपर में आपको प्रमोशन दिया जाता है वो बहुत सारे अदर सेशन के जो स्टूडेंट रहते हैं उनका वो पेपर रहता है, तो वो कोड तो यहाँ पे रहेगा ही। और प्रमोशन का नोटिस रिलीज किया जाएगा या नहीं इसके बारे में IGNOU ने कंफर्म बताया नहीं है, आई I mean mean, हाँ भी नहीं किया है ना भी नहीं किया है, ठीक है। यहाँ पे बस इतना बताया गया है कि please check notification at IGNOU website regularly. लेकिन मैंने जैसे आप लोग को पहले ही बताया था कि चांसेस है कि प्रमोशन दिया जा सकता है, लेकिन सर्टेन स्टूडेंट को, सभी को तो दिया नहीं जाएगा, ठीक है। तो अगर दिया जाएगा तो उसको लेकर ऑलरेडी IGNOU की तरफ से एक नोटिफिकेशन रिलीज किया जाएगा और उसके बाद से आप लोग को बता दिया जाएगा। तो जितने भी स्टूडेंट को प्रमोशन दिया जाएगा उनका एग्जाम नहीं होगा और जिनका प्रमोशन नहीं दिया जाएगा उनका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। यह भी आप लोग जान लो कि अभी भी एग्जाम फॉर्म रिलीज नहीं किया गया है और एग्जाम फॉर्म के बारे में बताया गया है कि वो नवंबर या दिसंबर में स्टार्ट किया जाएगा। तो एग्जाम फॉर्म रिलीज होने से पहले चांसेस है कि अगर प्रमोशन दिया जाए तो प्रमोशन का नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया जाएगा, क्योंकि अगर प्रमोशन का नोटिफिकेशन बाद में रिलीज किया जाए और एग्जाम फॉर्म पहले स्टार्ट कर दिया जाए तो फिर बहुत इशू हो जाएगा, क्योंकि फिर सभी student exam form fill up कर देंगे, फिर फीस एडजस्टमेंट का बात आ जाता है, ठीक है। तो ये सभी चीजें हैं। खैर अभी जो भी हो वो आगे अभी फर्दर जैसा जैसा बात आएगा, जैसा जैसा नोटिफिकेशन आएगा IGNOU की तरफ से, वो मैं आप लोग को डिटेल में एक्सप्लेन करता रहूंगा। आप लोग बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। अभी के लिए फिलहाल आप ये डेट शीट को डाउनलोड कर सकते हैं। इस डेट शीट में कुछ कुछ चेंजेस किया गया है, मैं आप लोग को उसको क्लियर कर दे रहा हूं जल्दी जल्दी। देखो सबसे पहली बात, ऊपर में ही बोल दिया गया कि टेंटेटिव डेट शीट है, यानी कि इसमें चेंजेस किए जा सकते हैं। और जैसे मैंने बताया कि किस तरीके का चेंजेस होगा, कुछ कुछ पेपर को इधर उधर किया जाएगा, बाकी और ज्यादा चेंजेस इन चेंजेस देखने का उम्मीद कम लग रहा है। और यहाँ पे ये भी बता दिया गया कि कौन कौन से प्रोग्राम का I mean objective type में एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा और एमसीक्यू पैटर्न पे होगा और ओएमआर सीट पे आपको एग्जाम देना पड़ेगा, जिसके बारे में आप लोग को ऑलरेडी पता होगा और ये हर सेशन में ही होता आ रहा है और इस सेशन में भी होगा। B S H F one zero one और F S T zero one का एग्जाम ऑब्जेक्टिव टाइप में होगा, एमसीक्यू बेस में होगा और ओएमआर सीट पे कंडक्ट करवाया जाएगा।
उसके अलावा B P C H H H N का B N S zero four one zero four two का एग्जाम होगा ऑब्जेक्टिव टाइप में। उसके अलावा C L I S paper का, उसके अलावा P C O zero one का, B E V I one eight one का, इन सभी का जो भी यहाँ पे लिस्ट दिया गया इनका एग्जाम ऑब्जेक्टिव टाइप में कंडक्ट करवाया जाएगा। बाकी जिस तरीके से एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता करवाया जाता था उसी फॉर्मेट में एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। एक और चीज़ यहाँ पे देखने को मिला है, क्योंकि ये बहुत मुश्किल होता है बहुत सारे स्टूडेंट के लिए, क्योंकि दो पेपर एक ही दिन एक ही टाइम पर जब पड़ जाता है तब, ठीक है। लेकिन जैसा कि आप लोग को पता होगा कि IGNOU में रूल है कि अगर दो पेपर एक ही ईयर का हो तो फिर उसको क्लास माना जाता है, और अगर दो पेपर अलग अलग ईयर का हो तो उसको क्लास नहीं माना जाता है, ठीक है। तो फिर भी IGNOU ने एक चीज बोल दिया है कि अगर कोई भी स्टूडेंट को ऐसा लग रहा है या कोई भी स्टूडेंट अपने एग्जाम का Date Sheet को चेक कर रहा है, उसमें दो पेपर एक ही दिन एक ही टाइम पे रह जा रहा है, दोनों सेम ईयर का हो अगर, तो आपको एक मेल करना पड़ेगा। मेल आईडी दे दिया गया है date sheet at the rate IGNOU dot A C dot in, यहाँ पे मेल करना होगा। और जो मेल का फॉर्मेट होगा आपको इस फॉर्मेट में ही मेल करना पड़ेगा। यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर लिखोगे और कौन सा प्रोग्राम कोड है और कौन कौन सा दो सब्जेक्ट क्लास हो रहा है उसका यहाँ पे कोड लिखोगे और मेल करोगे। जब बहुत सारे स्टूडेंट का अगर ऐसा इशू हुआ तो उसको ही चेंजेस किया जाएगा Date Sheet में, और वो फाइनल Date Sheet जब रिलीज किया जाएगा तो उसमें ऐड कर दिया जाएगा। बात समझ में आया? तो जो भी स्टूडेंट को अगर ऐसा लग रहा है या वो जब चेक करें अपना एग्जाम का डेट तो उसमें अगर ऐसा है कि दो पेपर एक ही दिन एक ही टाइम पे पड़ रहा है तो आप लोग इस ईमेल आईडी पे मेल कर सकते हो date sheet at the rate IGNOU dot A C dot in, और ये आप लोग को दस नवंबर से पहले करना पड़ेगा, ठीक है। एक और अच्छा बात यह है Date Sheet में कि ग्रुप के सब्जेक्ट को लेकर काफी स्टूडेंट को प्रॉब्लम होता था कि ग्रुप का सब्जेक्ट हमें नहीं मिल रहा है। IGNOU में जो बैचलर डिग्री के पुराने सिलेबस के स्टूडेंट हैं उनका कुछ पेपर है वो ग्रुप में दिया हुआ रहता है, तो उनको ग्रुप का पेपर मिल नहीं रहा था। तो इस बार जो Date Sheet रिलीज किया गया है उसमें ग्रुप का I mean group तो लिखा हुआ है, लेकिन उसके साथ साथ में कौन कौन सा पेपर है उस ग्रुप में उसका भी कोड दे दिया गया है ताकि आप लोग को सब्जेक्ट ढूंढने में कोई प्रॉब्लम ना हो। इसीलिए आपको इस Date Sheet को बस डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद अगर आप लैपटॉप से चेक कर रहे हो, कंट्रोल एफ प्रेस करोगे, उसके बाद से जो भी आपका सब्जेक्ट कोड है उसका फर्स्ट थ्री लेटर अगर पुट करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि वो सब्जेक्ट का एग्जाम कब कंडक्ट करवाया जाएगा। जैसे मान लो अगर किसी का हिस्ट्री का पेपर है, ई एच I put करेगा तो ई एच I के जितने भी पेपर हैं उसका यहाँ पे लिस्ट आ जाएगा कि कब कब आपका एग्जाम होने वाला है। उसके अलावा मान लो अगर न्यू सिलेबस के स्टूडेंट है तो उनका बी एच I C code है तो बी एच I C का एग्जाम कब कब कंडक्ट करवाया जाने वाला है वो सभी यहाँ पे आ जाएगा। तो इसी तरीके से आपको अपना सब्जेक्ट का फर्स्ट थ्री लेटर या फर्स्ट फोर लेटर अगर पुट करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपका एग्जाम कब होने वाला है। तो आप लोग भी चेक कर लो, अगर आपको कोई भी सब्जेक्ट कोड नहीं मिले इस Date Sheet में तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। हालांकि मैंने चेक किया है, जितने भी प्रोग्राम हैं सभी प्रोग्राम के सभी सब्जेक्ट कोड इसमें मेंशन कर दिए गए हैं और अगर कोई सब्जेक्ट का कोड इस Date Sheet में मेंशन नहीं है तो उसको फाइनल Date Sheet में ऐड कर दिया जाएगा। तो अभी के लिए आप लोग के लिए यही न्यूज़ है कि दिसंबर 2021 Term End Exam के लिए टेंटेटिव Date Sheet release कर दिया गया है और टेंटेटिव Date Sheet के मुताबिक आप लोग का एग्जाम 20 जनवरी से स्टार्ट किया जाएगा और 22 फरवरी तक कंडक्ट करवाया जाएगा। अगर उसमें कुछ चेंजेस होगा, अगर कुछ ऐसे सर्कमस्टेंसेस हुए, कुछ चेंजेस करना होगा तो फिर आप लोग को बता दिया जाएगा, लेकिन चांसेस यही है कि यही Date Sheet आप लोग का रहेगा। एटलीस्ट कम से कम स्टार्टिंग और फाइनल डेट तो यही रहेगा, बीच में कुछ भी चेंजेस होगा तो फाइनल Date Sheet में एडजस्ट कर दिया जाएगा। और एग्जाम फॉर्म फिलअप जैसे मैंने बताया कि नवंबर या दिसंबर में स्टार्ट किया जा सकता है, जिस तरीका से IGNOU ने आरटीआई में रिप्लाई किया था, लेकिन मुझे जहां तक उम्मीद है कि नवंबर में ही एग्जाम फॉर्म फिलअप स्टार्ट किया जाएगा, क्योंकि एग्जाम फॉर्म फिलअप करने के लिए भी स्टूडेंट को कम से कम एक मंथ से डेढ़ मंथ तक का टाइम दिया जाता है, तो नवंबर में ही स्टार्ट किया जा सकता है। जैसे स्टार्ट होगा तो मैं आप लोग को डेफिनेटली बताऊंगा। प्रमोशन को लेकर अभी तक डिसीजन नहीं लिया गया है। प्रमोशन को लेकर अगर नोटिफिकेशन रिलीज किया जाता है, प्रमोशन का डिसीजन लिया जाता है अगर इस बार भी, तो आप लोग को IGNOU के मेन वेबसाइट पे अपडेट किया जाएगा और मैं आप लोग को क्लियरली सारा चीज बताऊंगा। उसके बाद से कैसे सर्कमस्टेंसेस रहेंगे उसके बारे में भी मैं आप लोग को सभी जानकारी दूंगा। बस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो यही सब था इस वीडियो में। मैं आप लोग को जो IGNOU की तरफ से टेंटेटिव Date Sheet release की गई है आज, उसके बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मैं अवेलेबल हूँ, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, Twitter सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पे भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। अगर आप AH Helpline channel पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि IGNOU के रिलेटेड हर एक एक ट्रस्टेड और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आप लोग को यहीं पे देखने को मिलेगी। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.